आज कॉंग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा का चंडीगड की कॉंग्रेस अध्यक्ष हर्मुंदर सिंग लग्की जोगी नेत्रत्व में पांचवा चरण सेक्टर 29 में पहुचा जहां सेक्टर वासियों ने दिल खोल कर यात्रा का स्वागत किया इस यात्रा में हर्जाती धर्म के लोग ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया और यात्रा को काम्याब बनाया अंदर एक सेकुलर सरकार चाहता है जो चाहता कि हिंदू मुसल्मान सिख और इसाई एक धर्म है एक मानवता का संदेश दे इसलिए आज की मारी यात्रा यह आज न हमारी भारत जोड़ो यात्रा जो चंडीगड संसकरन है उसका पांचमा पड़ा हुए इससे पहले चार यात्रे हम निकाल चुके हैं और हमारा यह प्रोग्राम है कि हर सेक्टर में हर महले में हर गाओं में हर कॉलनी के चंडीगड के हम जाएंगे और लोगों को इस सरगार की जो विभाजन करने वाली नीतियां हैं जो लोगों को बाटने वाली नीतियां हैं नफरत फैलाने वाली नीतियां हैं उनके खिलाफ जागरूख करेंगे वैसे लोग पहले से बहुत जागरूख हो चुके हैं और इस जातरों को बहुत ज्यादा सायोग दे रह आफमिन पार्टी का रहल जी जा करेंगे और लोगों को बताएंगे कि सरकार इस देश को बातने की कैसे एक शू नियोजित को इसफे चन्छ बाफन और लोगों को आपस में नफरत पहता है। नदेश कफला के ईाफन ये मिक हमकर रही है। यह हम एक सर्वधर्व संभाव का मेसेज देना चाहते हैं लोगों को कि हमारे हिंदू-मुस्लिम-सिक-हिसाई जो हमारा एक नारा था कि वो एकठे हैं और एकठे ही रहेंगे हम यह बहुत एक मजबूत और बहुत स्ट्रॉंग मेसेज आज 29 सेक्टर के लोगों को देना चाहते हैं और इसमें अलग अलग धर्म के लोगों ने अलग अलग धर्म की जो हमारे माननीय सिंबल धार में जो चिन है यह उठाई हुए हैं यह बताने की कोशिश की जा रही है कि हम सब एक जुठ हैं एक मुठ हैं